कुछी महीने पहले करनाटक में चुनाव हुआ एक तरफ बीजेपी और उनकी विचारधारा, दूसरी तरफ कॉंग्रेस पार्टी हमारी विचारधारा. उनका काम लोगों को बाटने का, नफरत फैलाने का, हिंसा फैलाने का, हमारा काम लोगों को जोडने का, नफरत के बाजार में महबत की दुकान कोलने का. और करनाटक में हमने कहा, जैसे पहले हमने 36 गड़ में वाइदे किये थे, किसानों को सही दाम देने का वाइदा, जो हमने पूरा किया, किसानों का कर्जा माफ किया, बिजली बिल हाफ किया, जैसे हमने यहाँ वाइदे किये थे, वैसे हमने करनाटक में पांच वाइदे किये. चुनाओ से पहले बीजेपी के लोग, हर बार वो कोई ना कोई नमबर निकाल देते हैं, कोई कहता है 230 सीट आएंगी, कोई कहता है 250 सीट आएंगी, मगर करनाटक में करनाटक के हर गरीब व्यक्ति ने हर गरीब व्यक्ति ने पुरा दम लगा के कॉंग्रेश पार्टी को जिता हैं, और वो ही यहाँ हुआ था, देखिए एक बात मैं साफ करना चाहता हूँ, बीजेपी और नरेंद्र मोदी जी हिंदुस्तान के दो-तीन अरब पतियों के लिए काम करते हैं, नाम आप जानते हो, कुछी दिन पहले, दुनिया के सबसे बड़े फाइनाशल अकबारों में, अदानी जी के बारे में, कहानी आई, आर्टिकल छपा, दुनिया के सबसे बड़े फाइनाशल न्यूस पेपर में लिखा था, अदानी जी, जो नरेंद्र मोदी जी के करीब हैं, उन्होंने हिंदुस्तान से, हजानों करोर रुपया, बाहर देशों में भेजा, और उस पैसे से, स्टॉक मार्किट में, अपने शेर्ज की कादाम बढ़ाया, और उस पैसे से, अदानी जी, आपके जो पूझे हैं, आपका जो इंफ्रस्ट्रक्चर है, आपके जो एरपोर्ट हैं, सुनाएं अब, रेलवेश स्टेशन भी उनको दिये जाएंगे, पूरा का पूरा, एक व्यक्ति के हवाले किया जा रहा है, और मैं साफ कहना चाहता हूँ, कि चाहें वो करनाटक की सरकार हो, चत्थिसगड की हो, राजस्तान की हो, हिमाचल की हो, और जो अब ही आने वाली हैं, तेलंगाना, मध्यप्रदेश, ये सारी की सारी सरकारें, गरीबों की सरकारें होंगी, अदानी की सरकारें नहीं होंगी, और प्रदान मंत्री को साफ कहना चाहिए, देश को बताना चाहिए, और चत्थिसगड के युवाओ को बताना चाहिए, कि वो अदानी जी पर इंक्वाइरी क्यों नहीं करवा रहे हैं, ऐसी क्या बात है, कि नरेंद्र मोधी जी, अदानी जी पर इंक्वाइरी नहीं करा सकते हैं, दो तीन सवाल हैं भाई और बेहनों युवाओ, ये जो हजारों करोड रुपे हिंदुस्ताइन से बाहर गया, ये पैसा किसका था, पहला सवाल, ये अदानी जी का पैसा नहीं था, ये किसी और का पैसा था, किसका पैसा था, ये पहला सवाल है, प्रधान मंत्री जी कोई इंक्वाइरी नहीं करवाएंगे, मैं आपको साफ कह देता हूँ, हिंदुस्तान का प्रधान मंत्री, अदानी जी पे कोई अंक्वाइरी करा ही नहीं सकता क्योंकि अगर उसका अंक्वाइरी का नतीजा निकल गया तो नुक्सान अदानी जी को नहीं होगा नुक्सान किसी और को होगा तो चत्तिस गड़ में हमने क्या किया चत्तिस गड़ में किसानों को धान के लिए सही दाम दिया और आज आप सारे प्रदेशों को देख लीजिए लिस्ट निकालिए सवाल पूछिए धान के लिए सबसे ज़्यादा पैसा कौन से स्टेट में मिलता है जवाब मिलेगा 36 गर, 36 गर, 36 गर और प्रधान मंत्री जी यहां आई थे और कहा था कि कॉंग्रेस पार्टी इस वाइदे को पूरा नहीं कर सकती है कहा था पैसा नहीं है हमने साफ दिखा दिया पैसा है और वाइदा पूरा हमने कर दिया जहां भी हम जाते हैं हम जूटे वाइदे नहीं करते पंद्रा लाख रुपए का वाइदा हम नहीं कर सकते नरेंद्र मोदी जी ने कहा था काला धन वापस आएगा पंद्रा लाख रुपए बैंक अकाउंट में जाएंगे उल्टा हजारों करोर रुपए हिंदुस्तान से बाहर जा रहा है इंटरनाशनल अगबार कह रहे हैं कोई इंक्वाईरी नहीं तो अब चत्तिसगर के युवाँ जो हैं आपकी बहुत बड़ी जिम्मेदारी है और हम चाहते हैं कि आप प्रदेश को चलाने में राजनेती को चलाने में आगे आएं आपको पीछे नहीं रहना चाहिए आपकी जो नई जेनरेशन है भविश्य आपका है आने वाले समय में चत्तिस गड़ आपका है और आपको आगे बढ़ना पड़ेगा और इसलिए हमने राजीव युवा क्लब आपके लिए बनाए है हर क्लब को एक लाख रुपए तीन लाख युवाओं को क्लब में हमने जोड़ा है और ये ऐसे नहीं जोड़ा है मैं आपको साफ बताना चाहता हूँ हमने इसलिए जोड़ा है कि आप इस प्रदेश को चलाने में इस प्रदेश को चलाने में आप भाग लें और हम आपके लिए राजनेती के दरवाजे खोलना चाहते हैं कि कुछी सालों में आपके बीच में से 36 गड़ के MLA प्रदान वो नेता चुन के आएं इसलिए हमने ये काम किया है दो तिन चीज़े मैं और कहना चाहता हूँ जो हमारे आदिवासी भाई हैं आपके लिए हमने पैसा कानून लाया आपकी जमीन की रक्षा की मैं आपसे एक बात कहना चाहता हूँ आदिवासी का मतलब जो हिंदुस्तान के ओरिजिनल मालिक है आदिवासी का मतलब इस देश की जो जमीन है जो धरती है उसके सबसे पहले आप मालिक थे मतलब मतलब आपकी जमीन पर जंगल पर जल पर आपका हक बनता है बीजेपी ने एक नया शब्द लिकाला है वनवासी इस शब्द का बिलकुल दूसरा मतलब है हम चाहते हैं कि आदिवासी युवा जो भी सपना देखना चाहें देखें और उस सपने को पूरा करें डॉक्टर बनना है इंजिनियर बनना है बिजनस चालू करना है लॉयर बनना है जज बनना है manufacturing unit चुरू करना है सब सब चीजों में आपको शामिल होना चाहिए वो चाहते हैं कि आप जंगल में ही रहें आप जंगल के बार ना आए शब्द के पीछे सोच है भाई और भेनों उनका कहना है कि आप पहले हिंदुस्तान के मालिक नहीं थे आप जंगल में रहते थे और आपको जंगल में रहना चाहिए हम कहतें नहीं जंगल का हक जमीन का हक जल का हक आपको मिलना चाहिए मगर जो भी आप सपना देखना चाहते हो जहां भी आप जाना चाहते हो वो सपना आपके लिए पूरा होना चाहिए यह फरा के विचारधारा में और पूरे देश में भाईयों और बेहनों पूरे देश में यह नफरत फैला रहे हैं आदिवासियों को निया नाम दे देंगे एक धर्म को दूसरे धर्म से लड़ा देंगे एक बाशा को दूसरी बाशा से लड़ा देंगे एक जाच को दूसरी जाच से लड़ा देंगे हमारा काम जोडने का है जहां भी यह नफरत फैलाते हैं चाहिए वो मनिपूर हो असाम हो करनाटा को जहां भी यह नफरत फिलाएंगे कॉंग्रेस पार्टी के कारे करता वहां जाकर मुहबत फिलाएंगे यह हमारा काम है यह हमारी जिम्हदारी है आप देखिए भारत जोड़ो यात्रा का यही लक्ष था कन्या कुमारी से हम शुरू हुए स्रीनगर तक गए मीडिया में इन्होंने बीजेपी के लोगोंने हर रोज यह कुछ न कुछ उल्टा सीधा बोलते हैं नफरत फिलाते हैं भारत जोड़ो यात्रा ने पूरे हिंदुस्तान को जोड़ने का काम किया हर धर्म को हर जात को हर भाशा को हमने याद दिलाया कि आप सबसे पहले हिंदुस्तानी हो और आप सब को एक साथ मिलकर महबबत के साथ इज़त के साथ रहना है यह यात्रा का मेसेज था और यह बहुत गहरा मेसेज था नया मेसेज नहीं था बहुत पुराना मेसिज है सदियों से यहाँ पे 36 गड़ में और बाकी प्रदेशों में लोगों ने यह मेसिज दिया है और यही कॉंग्रेस पार्टी का और हिंदुस्तान का डियने है हम जोडते हैं और नफरत फैलाते हैं हम किसानों के लिए मजदूरों के लिए छोटे भी अपारियों के लिए काम करते हैं वो दो तीन अरब पतियों के लिए काम करते हैं कुछ साल पहले मैंने बगेल जी से एक बात कही मैंने कहा जहां भी मैं जाता हूं मैं युवाओं से पूछता हूं आपके सामने सबसे बड़ी मुश्किल क्या है बीजेपी ने जो हिंदुस्तान की रीड की हड़ी है आर्थिक रीड की हड़ी है उसको तोड़ दिया है जो छोटे वी अपारी थे जी एसकी और नोट बंदी ने उनको खतम कर दिया जान मूझ के खतम किया और जब भी मैं इनसे पूछता हूँ आपके सामने सबसे बड़ी मुश्किल क्या है कहते है बेरोजगारी और मैंने च्छतिस गर्ड की चीफ मिनिस्टर से कहा देखिए च्छतिस गर्ड में अलग-अलग स्किल्स है हर डिस्ट्रिक्ट में आप कुछ ना कुछ बनाते हो मगर जो छोटे बिसनस वाले होते हैं उनको बैंक का पैसा नहीं मिलता उनको मीडिया का सपोर्ट नहीं मिलता और मैंने च्छतिस गर्ड के चीफ मिनिस्टर बगेल जी से कहा कि आपका फोकस आपका फोकस इन छोटे वियापारियों पर होना चाहिए चोटे बिजनेस वालों पर होना चाहिए बैंक के दर्वाजे उनके लिए खोलने चाहिए और मार्केटिंग हो तो इनके लिए हो और खुशी से मैं कहता हूँ कि बगेल जी ने इस पर काम शुरू कर दिया है और इस से आने वाले समय में लाकों युवाओं को फाइदा मिलेगा हजारों नए बिजनेस खुलेंगे और लाकों युवाओं को रोजगार मिलेगा देखिए आपको सिरफ चत्तिस गड़ के नहीं सोचनी है चत्तिस गड़ हिंदुस्तान का सेंटर है बेंगौल से गुजरात को जाता है चत्तिस गड़ से निकलना पड़ता है आप सेंटर लाइन पे हो और आपको देश का लोजिस्टिकल सेंटर बनना चाहिए कि आप इंफ्रस्ट्रक्चर तियार करिए कि चत्तिस गड़ हिंदुस्तान का लोजिस्टिकल सेंटर बने जो भी माल बेंगौल से गुजरात बाकी प्रदेशों में जाए वो यहाँ प्रोसेस हो यहाँ से निकले एरपोर्ट से आप बाकी दुनिया को चत्तिस गड़ से जोड़िये सिर्फ हिंदुस्तान को नहीं बाकी दुनिया को आप एरपोर्ट से जोड़िये चत्तिस गड़ को जोड़िये कि हमारे जो युवा है चत्तिस गड़ के जो प्रोड़क्स हैं वो पूरी दुनिया में जाएं सिर्फ हिंदुस्तान में ना रहें। मुझे लगता है कि 36 गड़ की सरकार ने बहुत अच्छा काम किया है। और आने वाले पाँच सालों में भी यहां पे 36 गड़ की सरकार, कॉंग्रेस पार्टी की सरकार जबरदस्त काम करने जा रहे हैं। जिताओगे, मध्यप्रदेश में जिताओगे, राजिस्तान में जिताओगे। हमारी सभगेल जी, हमारी सरकार को हमारे कार्य करता की रक्षा करनी चाहिए। करती है, मगर और डट के, जो हमारा कार्य करता है, उसे लगना चाहिए, कि मैं कॉंग्रेस पार्टी का कार्य करता हूँ, मैं कॉंग्रेस पार्टी की विचार धारा के लिए लड़ता हूँ और मरता हूँ, देश को आपकी जरुरत है, नफरत से देश आगे नहीं जा सकता है, हिंसत से देश आगे नहीं जा सकता है, अर्दव्यवस्ता नहीं बढ़ सकती है, मोहबबच से इज़त से काम किया जाता है और अगर देश को जोड़ा जाता है सबको एक साथ लाये जाता है तो देश तेजी से प्रगति करता है आप सब यहाँ आए इतनी प्यार से आपने मेरी बात सुनी इसके लिए आप सबको दिल से धन्यवाद और जो युवा है जो अब इस इन क्लब्स में शामिल होंगे आप याद रखिए 36 गड़ का भविश्य आपका है आपकी बड़ी जिम्यदारी है आपको राजनेती में आना है और आपको 36 गड़ को भविश्य में तलाना है बहुत बहुत धन्यवाद जैहिं नमस्कार